Hello friends, welcome back to the YouTube channel ElectrotechCC. Circuit design and P C B design के इस वीडियो लेक्चर सीरीज में आज हम देखने वाले हैं Proteus की मदद से हम किस तरह से I R sensor की PCB design कर सकते हैं। इसके लिए आपको I R sensor का बेसिक जो सर्किट डायग्राम होता है उस Proteus में डिजाइन करना होगा। ओके, तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डिजाइन करके रखा है। अगर आपके पास इसका, इसका सर्किट डायग्राम नहीं है तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसका सर्किट डायग्राम कुछ इस तरह से होता है, जिसमें एक L M three five eight होता है और इसके साथ I R L E D and simple L E D होती है और इसके साथ एक प्रीसेट लगा रहता है जिससे आप इसके सेंसिटिविटी को चेंज कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे एक आउटपुट में एक इंडिकेशन एल ई डी भी होती है। ओके, तो इसकी हम PCB design बनाने वाले हैं Proteus की मदद से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे ये जो पावर एंड ग्राउंड का कनेक्शन है और यहाँ पे आउटपुट है, इसके लिए एक S I L connector use करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक एस I L four का यहाँ पे एक कनेक्टर यूज करने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पे हम फर्स्ट वन कनेक्शन यहाँ पे पावर के साथ अटैच कर देते हैं। सेकेंड वन जो कनेक्शन है इसे हम ग्राउंड के साथ अटैच कर देते हैं और यहाँ पे हमें आउटपुट पिन की भी रिक्वायरमेंट है तो मैं यहाँ पे एक आउटपुट भी अटैच कर देता हूँ। ओके, तो कुछ इस तरह से ये हमारा पूरा सर्किट डायग्राम रेडी है PCB design के लिए। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास यहाँ पे कंपोनेंट है उसमें इसकी अलग अलग फुटप्रिंट सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एल ई डी से स्टार्ट करते हैं। एल ई डी पे डबल क्लिक करते हैं और इसकी फुटप्रिंट हमें सिलेक्ट करनी है, तो मुझे यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक करना है जिससे मैं फुटप्रिंट सिलेक्ट कर सकूं। ओके, तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ एल ई डी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमें एल ई डी की फुटप्रिंट मिल गई है। इस पे आपको डबल क्लिक करना है या फिर ओके बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी फुटप्रिंट एल ई डी की आ गई है। इसी तरीके से यहाँ पे I R L E D में भी इसकी फुटप्रिंट एल ई डी की फुटप्रिंट जो होती है फाइव एम एम की, वही हम सिलेक्ट करेंगे और ओके बटन पे क्लिक करके यहाँ पे भी ओके कर देंगे। रजिस्टर हम एस एम डी यूज करने वाले हैं, तो यहाँ पे आप बाय डिफॉल्ट देख सकते हो यहाँ पे रजिस्टर फोर्टी की प्रिंट यहाँ पे है, लेकिन इस पैकेज को हम चेंज करने वाले हैं तो हम यहाँ पे रजिस्टर का S M D version use करेंगे। ओके, तो यहाँ पे मुझे एस एम डी पैकेज को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे रजिस्टर पे। ओके, तो आप यहाँ पे अगर एस एम डी का वर्जन देखोगे तो हमें बहुत सारे अलग अलग तरह के यहाँ पे आपको एस एम डी की प्रिंट देखने को मिलेगी, लेकिन हमें जो यूज करनी है वो है यहाँ पे register three two one six X six three का। ओके, जिसमें आपको यहाँ पे three point two M M length का एक एस एम डी रजिस्टर मिल जाएगा। ओके, तो इस पे हम क्लिक कर देंगे और इसे हम कॉपी कर लेंगे। Okay, control C, okay button पे क्लिक करके नेक्स्ट रजिस्टर पे चले जाएंगे। यहाँ पे कंट्रोल we यानी कि पेस्ट कर देंगे, ओके बटन पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे भी वही रजिस्टर की फुटप्रिंट ऐड कर देंगे। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने सभी रजिस्टर की फुटप्रिंट ऐड कर दी है। यहाँ पे इस पोटेंशियोमीटर की फुटप्रिंट हमें यहाँ पे सिलेक्ट करनी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे अगर आपके पास बाय डिफॉल्ट नहीं है तो आप या फिर आप यहाँ पे जाके प्रीसेट सर्च करके यहाँ पे एस क्यू फोर ये जो फुटप्रिंट है point two inch by point two inch की फुटप्रिंट आप सिलेक्ट कर सकते हो और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए।
तो अभी हमें इस आईसी की फुटप्रिंट सिलेक्ट करनी है, तो आपको इस पर डबल क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो इस पर बाय डिफॉल्ट आपको D I L zero eight की फुटप्रिंट दी गई है। आपको यहाँ पे सर्च करना है S O P eight. Okay, तो हम इस पैकेज को यूज करने वाले हैं। एट पिन का ये जो पैकेज है इस पे ओके बटन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे भी ओके कर देंगे। ओके, और इस एल ई डी को हम यूज करने वाले हैं यहाँ पे, इसका जो पैकेज है इसे भी हम सिलेक्ट कर लेते हैं, डायोड। ओके, और आपको यहाँ पे डायोड एंड सरफेस माउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको यूज करना है D M M package. Okay, तो इस पे आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे भी ओके बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, तो इस तरह से हमारे सारे कंपोनेंट की हमने फुटप्रिंट सिलेक्ट कर ली है। अभी हम इसका पीसीबी लेआउट देखेंगे। तो पीसीबी लेआउट के लिए आपको यहाँ पे पीसीबी लेआउट पे क्लिक करना है। पीसीबी लेआउट में आके आपको क्या करना है, एक बोर्ड यहाँ पे डिफाइन कर देना है। ओके, तो बॉर्डर बनाने के लिए हम यहाँ पे टू डी ऑब्जेक्ट और यहाँ पे बॉर्डर एज पे क्लिक कर देंगे। ओके, और यहाँ पे मैं एक इस तरह से छोटा सा एक बोर्ड बना लूंगा जिसमें हम हमारा I R board design करेंगे। ओके, कंपोनेंट मोड में आ जाते हैं वापस। यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे one by one component placing का। ओके, तो इसके लिए हम स्टार्ट करेंगे इस कनेक्टर से। ओके, हम कनेक्टर यहाँ पे प्लेस कर देते हैं, बाद में हम इसे रीअरेंज करेंगे। ओके, और यहाँ पे सबसे पहले हम आईसी को प्लेस कर देते हैं। तो हम यहाँ पे इस तरह से इस आईसी को प्लेस कर देंगे। तो इन सभी रजिस्टर को यहाँ पे हम प्लेस कर देंगे। फर्स्ट वन रजिस्टर हमारा आउटपुट के साथ अटैच होगा। ओके, तो ये फर्स्ट वन रजिस्टर हो गया। Then यहाँ पे हमारे पास सेकेंड वन रजिस्टर यहाँ पे है, two number and one number, four number पे, three number and four number पे। तो इसे हम इस तरह से यहाँ पे प्लेस कर देंगे। सेकेंड वन रजिस्टर है जिसे हम इस तरह से यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। थर्ड वन रजिस्टर एक पोटेंशियोमीटर है, इसे हम यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। Then एक ये एल ई डी है, इसे हम आउटपुट में यूज करने वाले हैं। तो इस एल ई डी और इस फोटो डायोड को हम यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। और एक S M D L E D है जो इंडिकेशन प्रोवाइड करेगी कि आउटपुट यहाँ पे हमारा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। ओके, तो इस तरह से हमने सभी कंपोनेंट को प्लेस कर दिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसे रीअरेंज करेंगे। ओके ओके अगर आप इसे थ्री डी में देखना चाहो तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये हमारा थ्री डी मॉडल यहाँ पे इस तरह से दिखाई दे रहा है। ओके, अगर आपको यहाँ पे किसी थ्री डी मॉडल को चेंज करना है तो आप यहाँ पे किस तरह से चेंज कर सकते हो, इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था। अगर आप यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इस जंपर को पिन हेडर को चेंज करना चाहते हो तो इस पर राइट क्लिक करना है, थ्री डी मॉडल में जाना है, थ्री डी मॉडल में जाके आपको यहाँ पे थ्री डी मॉडल इसका चेंज करना है। ओके, तो यहाँ पे एमकेड फाइल पे जाके यहाँ पे ब्राउज करना है। तो इसके लिए आपको इसका थ्री डी मॉडल आपके पास होना चाहिए। ओके, तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, तो मैं यहाँ पे डाउनलोड मोड में डाउनलोड ऑप्शन में जाके यहाँ पे जो ये पिन एडर है इस पिन एडर को मैं यहाँ पे चेंज करने वाला हूँ। यहाँ पे मेरे पास पिन एडर ऑलरेडी है, तो मैं यहाँ पे इस पिन एडर को यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पे इसे थोड़ा इस तरह से सेट करके आपको दिखा देता हूँ। टॉप से एक इस तरह से देखने को मिलेगा, ओके, या फिर फ्रंट से। तो यहाँ पे मैं जीरो कर देता हूँ। ओके, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से यहाँ पे फिट हो गया है। ओके, तो मैं यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करके फिर से आपको बता देता हूँ कि थ्री डी में किस तरह से देखने को मिलेगा। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो थ्री डी में ये बहुत ही अच्छे से आपको यहाँ पे अभी थ्री डी मॉडल दिखाई दे रहा है। ओके, इसे अगर थोड़ा एडजस्ट करना है तो आप एडजस्ट कर सकते हो। तो ये हमारा कनेक्टर बहुत ही अच्छे से यहाँ पे फिट हो गया है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हम पीछे ले लेंगे। ओके, कुछ इस तरह से, और इस फ्रंट सील के लेबल को हम साइड में कर देंगे। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से फिट हो गया है। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे ये जो प्रीसेट है इसका थ्री डी मॉडल चेंज करना है तो आप इसे भी चेंज कर सकते हो। मैं यहाँ पे इसे फिर से डाउनलोड में जाके इसे चेंज करने वाला हूँ ट्रिमर को। तो यहाँ पे हम यूज करने वाले हैं फ्रंट, ये जो पैकेज है इसे हम सेट करने वाले हैं। ओके, इसे सेट करने के लिए आपको यहाँ पे हम यहाँ पे यूज करेंगे एक trim port five M M का, कुछ इस तरह से इसका फुटप्रिंट आपको देखने को मिलता है, और इसे आपको नाइन्टी डिग्री रोटेट करना होगा। ओके, तो जब आप इसे नाइन्टी डिग्री रोटेट करते हो तो ये कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। ओके, और अगर आप इसे बॉटम से देखोगे तो कुछ इस तरह से है, तो इसे आपको ninety degree and again ninety degree Z axis में रोटेट करना होगा, then Y axis में आपको इसे मूव करना होगा। और एक बार मूव करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अच्छे से यहाँ पे फिट हो गया है। ओके, और अगर आप इसे थोड़ा हल्का सा ऐसे मूव करोगे तो आपको पता चलेगा इसमें और थोड़ा करेक्शन की रिक्वायरमेंट है। ओके, तो यहाँ पे हम two point three M M कर देते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अभी अच्छे से फिट हो गया है, या फिर टू पॉइंट फोर। ओके, और यहाँ पे टॉप से देखोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अच्छे से फिट हो गया है। और अगर आपके पास यहाँ पे एल ई डी का थ्री डी मॉडल है तो उसे भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी एल ई डी का भी यहाँ पे five M M L E D right angle. Okay, तो यहाँ पे मैं यूज करने वाला हूँ फॉर एग्जांपल येलो। ओके, तो मैं इस five M M L E D को यहाँ पे इस तरह से सेट करने वाला हूँ। नाइन्टी डिग्री को जीरो कर देते हैं, इसे जीरो कर देते हैं, इसे भी नाइन्टी डिग्री को रिमूव कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ये कुछ इस तरह से, ओके, इसे थोड़ा सेट कर लेते हैं।
थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे सेट करना होगा ताकि आपकी जो एल ई डी है वो अच्छे से यहाँ पे फिट हो सके। प्लेन पोर्शन है ये इंडिकेट करता है नेगेटिव, तो यहाँ पे आपको इसे इस तरह से सेट करना होगा। ओके, वन एटी लगा के। ओके, और ओके बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे देखोगे अगर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो हमारा एल ई डी थे, दोनों L E D, I R L E D and diode, photo diode, okay, दोनों यहाँ पे राइट एंगल के साथ यहाँ पे ये फिट हो गए हैं। ओके, लेकिन यहाँ पे अभी हमारा पोर्ट इंडिकेट नहीं हो रहा है, इसका भी एक रीजन है। यहाँ पे आपको पोर्ट पे राइट क्लिक करना है, थ्री डी मॉडल में जाना है, थ्री डी विजुअल मोड में जाके इसे यहाँ से रिमूव कर लेना है, इसे रिमूव कर लेना है इन दोनों को। ओके, तो यहाँ पे अब अभी हमारा पोर्ट यहाँ पे इंडिकेट हो रहा है। अगर आप थ्री डी विजुअलाइजर में जाओगे तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपका पोर्ट अच्छे से यहाँ पे फिट हो गया है। ओके, अभी हम इसका राउटिंग करने वाले हैं। इससे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्क्वायर बोर्ड है, रेक्टेंगल बोर्ड है, इसे हम थोड़ा कॉर्नर को हम यहाँ पे राउंड कॉर्नर में कन्वर्ट करेंगे। तो राउंड कॉर्नर में कन्वर्ट करने के लिए मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था किस तरह से आप राउंड कॉर्नर बना सकते हो। इसके लिए आपको यहाँ पे ये जो लाइन ग्राफिक्स है इसका इस्तेमाल करना होगा। सिंगल क्लिक करना है आपको। इससे पहले हम यहाँ पे आ, हमारी जो ये जो ग्रिड है इसे ओपन कर लेंगे। ओके, और यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से इस बोर्ड को पहले रिमूव कर लेना है। यहाँ से इसे रिमूव कर दिया। ओके, इसे सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे पहले अच्छे से फिट कर लेना है कुछ इस तरह से। ओके, अभी हम क्या करेंगे, ये जो लाइन ग्राफिक्स है इसका इस्तेमाल करेंगे, बॉर्डर एज सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक हम लेंगे। ओके, तो ये फर्स्ट लाइन होगी। सेकेंड लाइन हम यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक रखेंगे। थर्ड लाइन हम यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक रखेंगे एंड फोर्थ लाइन हम यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक रखेंगे। ओके, और अगर आपको इसमें कोई चेंजेस करने हैं तो चेंजेस भी आप कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ से इसे मूव करके यहाँ पे लेना है तो आप इस तरह से मूव भी कर सकते हो, या फिर छोटा बड़ा लेंथ करना है तो आप कोई वो भी कर सकते हो। ओके, और यहाँ पे अभी हमें आर्क यूज करनी है। ओके, तो इस पॉइंट से यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक। तो आप देख सकते हो हमारा बोर्ड है उसमें कॉर्नर है वो राउंड कॉर्नर हो गए हैं। ओके, तो ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। अगर आपको यहाँ पे पीसीबी का कलर चेंज करना है तो वो भी आप कर सकते हो। पीसीबी के कलर को चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे टेम्पलेट कलर्स में आ जाना है। कलर में जाके आपको यहाँ पे ये जो ट्रांसपेरेंसी है इसे हंड्रेड परसेंट कर देना है, बोर्ड कलर को ब्लू कर देना है और ओके बटन पे क्लिक कर देना है। तो आपका अभी बोर्ड है वो ब्लू कलर का हो जाएगा। जैसे कि आप normally P C B I R sensor की देखते हो वैसा ही ये कुछ देखने को मिलेगा। अभी हमारा सिर्फ राउटिंग बाकी है। ओके।